हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का डोरमेट। देखिए, जिसके लिए हमने दो प्रकार की ये ऊन ली है, इसी से डोरमेट बनाएंगे, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। न्यू है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए, दो प्रकार की ऊन लेंगे और उसी से हम डोरमेट बनाएंगे। तो दो कलर से बनी बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। देखिए इस प्रकार से, जैसे आप यहाँ पे समझ लीजिए आपने यहाँ पे फंदे डाल रखे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप बिल्कुल स्टार्टिंग से ही बताएंगे। यहाँ से आप समझ लीजिए आपने फंदे डाल रखे हैं। उसके बाद देखिए यहाँ से फंदे डालने के बाद इस तरीके से इसे उतारेंगे किनारे का फंदा, और एक दो तीन, फर्स्ट रो में बिल्कुल ऐसे ही करना है जैसे मैंने किया है, ठीक है। इस प्रकार से आप 40-50 फंदे का बना सकते हैं, 50 के ऊपर मत बनाएं, 40-50 तक की काफ़ी बड़ा डिज़ाइन बनके रेडी होता है, ठीक है। तो ये देखिए इस प्रकार से। अब यहाँ पे हमने दस फंदे, देखिए यहाँ पे सभी फंदों को आपको ऊपर की साइड सभी फंदों को बुन लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको कलर को ऐड करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब एक फंदा यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। फर्स्ट रो में इसी तरीके से एक फंदा आपको यहाँ पे छोड़ना है, उसके बाद यहीं से पलट लेना है, ठीक है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए इसी तरीके से आपको बनाना है, जैसे मैं बताती जाती हूँ आप सेम इसी स्टेप्स को फॉलो कीजिए और आपका डिज़ाइन बन जाएगा। अब ऊपर की तरफ जो जिस कलर से है सेम कलर में हम यहाँ पे सेम डिज़ाइन बुनेंगे, ठीक है। तो अब देखें यहाँ से सभी फंदों को हमें एक साथ में बुनना है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे सभी फंदों को बुनेंगे और यहाँ से देखिए किनारे का फंदा सीधी साइड से लेंगे और पलट देंगे इस प्रकार से। अब देखिए यहाँ पे इसे उतारेंगे और पीछे की साइड करेंगे, यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे, ठीक है। एक फंदा आपको ऊपर की साइड पे बढ़ाना है और यहाँ से दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखिए इस तरीके से आपको ऊपर के सभी फंदे बुन लेने हैं और नीचे के जो दस फंदे आपको रखने हैं, चालीस फंदे का बना रहे हैं तो तीस फंदे आपको यहाँ पे बुन लेने हैं और यहाँ पे दस फंदे देखिए इस तरीके से इसी के बराबर पे जितने हमने बुने हैं उतने बुनेंगे। देखिए इस तरीके से तो वीडियो को पूरा देखिए तभी समझ में आएगा, और स्किप करके देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा। देखिए अब यहाँ से इस तरीके से दो फंदे नीचे की साइड पे छोड़ देंगे और यहीं से हम पलट लेंगे, ठीक है। इस तरीके से पलट देना है और ऊपर की साइड जो जैसा है वैसे ही बुनना है। अब देखिए यहाँ से हमने जो जैसा था वैसे भी बुन लिया और यहाँ पे दो रो यहाँ पे हमने एक बराबर से बुन ली, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से फिर से उतारेंगे और पीछे की साइड करेंगे, एक फंदा यहाँ से बढ़ाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। और देखिए यहाँ पे आपको तीन फंदे ऊपर की साइड लेने हैं। इस कलर से आप ऑरेंज से तीन फंदे ऊपर की साइड बढ़ाएंगे। आप चाहे तो जैसे बड़ा बना रहे हैं तो आप चार का भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पे तीन का ले रही हूँ, ठीक है। अब ऊपर की साइड देखिए, नीचे की साइड अब यहाँ पे सेम कलर में डिज़ाइन को बुनना है यहाँ से, और दो फंदे छोड़ते हुए फिर से पलट देना है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर की साइड देखिए अब यहाँ से कंप्लीट फंदे बुनेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे सभी फंदे आपको बुनने हैं सेम प्रोसेस में, ठीक है। अब देखें यहाँ से पलट देंगे और ये ग्रीन कलर को आगे की साइड लेंगे इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और यहाँ से पलट देंगे, सीधी साइड से लेंगे, ठीक है, बारह। अब देखें यहाँ से इसे उतारेंगे और पीछे की साइड करेंगे, एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरीके से। यहाँ से सभी फंदों को आपको बुनना है। तो न्यू है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। आप लोग सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर करना भूल जाते हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। देखिए अब यहाँ से इस तरीके से आगे की साइड करेंगे, फंदे को थोड़ा सा खींचते हुए यहाँ से सभी फंदों को हमें देखिए इस तरीके से बुनना है। दो फंदे छोड़ते हुए पलट देंगे, ठीक है। अब यहाँ से सभी फंदों को देखिए बुन लिया और दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से पलट देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपको करना है। अब देखिए ऊपर की साइड यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः पलट देंगे, ग्रीन को आगे की साइड लेंगे, ठीक है। यहाँ से अब यहाँ से देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और सीधी साइड से तेरह। देखिए इस प्रकार से। तो इसी प्रकार से हम ऊपर की साइड बना लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। देखिए आप कंप्लीट देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ से उतारेंगे और फिर से एक रो बनाएंगे, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे हमने सभी फंदों को इस तरीके से एक रो बना ली और उसके बाद इस तरीके से लास्ट रो में इस तरीके से देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और देखिए यहाँ पे ऑरेंज को ऑरेंज के बराबर ही बुनेंगे, ठीक है। यहाँ से अब दो फंदे नीचे की साइड पे छोड़ते हुए यहाँ से पलट देंगे, कंप्लीट रो बनाएंगे यहाँ से। देखिए इस प्रकार से पलट देंगे। अब यहाँ से कंप्लीट रो बुनते हुए ऊपर की साइड जाएंगे, ठीक है। इसी स्टेप्स को आप फॉलो कीजिएगा, आपका डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से बन के रेडी होगा, ठीक है। यहाँ से सभी फंदों को हम बुनेंगे, पलट देंगे। आप देखें आपको इसके आगे क्या करना है। जब आपकी ये कली बनके कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद यहाँ से हम करेंगे दो का एक, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब देखिए हमारे यहाँ पे तीन फंदे बचते हैं, तो यहाँ से हम कंप्लीट फंदे बुनेंगे, यानी कि इस रो को हमें कंप्लीट बुनना है। इस तरीके से यहाँ से कंप्लीट रो बुनेंगे।
देखिए यहाँ पे जो लास्ट का एक फंदा छोड़ा था उसे भी हम बुन लेंगे यहाँ से और पलट देंगे। इस प्रकार से फिर से कंप्लीट रो बनाएंगे। देखिए यहाँ पे जब भी डोरमेट बनाए तो कलर कॉम्बिनेशन का मेन ध्यान रखें। कलर अच्छा होगा तो आपका डिज़ाइन जो है बहुत ही खूबसूरत सा बनके रेडी होगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमें सभी फंदों को इस तरीके से बुनना है। ये सीधी साइड से लेंगे। अब इसके बाद जो स्टेप्स जो मैंने फॉलो किए थे, यहाँ से बनाना स्टार्ट किया था, सेम डिज़ाइन को बार-बार इसी तरीके से बनाते जाएंगे और ये देखिए चक्र जैसा हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हो जाएगा।